नमस्कार जनत्ता टेलिविजन को प्रस्तुती दर्शन दिगदर्शन कारिक्रम मा गोपिरमणु पाध्याय दर्शकहर लाई हार्दिक श्वागत अईवादन गर्दशू पुर्विय देश पनेर चिनिने हिमाली उपमहद्यिप का मुलुक हरु मद्धे हमरो देश नेपाल एक हो यहाँ प्राचीन काल देखी नई रिशी महर्शिय होडले प्राच्य विद्ध्या विज्ञान को श्रिजना गर्दे आये इविशय पस्तो हरु बाइदिक बांगमय देखी लिये र तिरपिटक बांगमय हरु सम्ममा संग्रिहीत रहे का सन् इने रिशी महर्शिय हरु दार्शनिक हरु र नीति शास्त्रकार हरु को ब्यक्तित र कृतित को परिचय का रूप मा प्रस्तुत गरिने कारिकम को नाम हो दर्शन दी दर्शन आजा को प्र्श्थुति मां बोध्य दर्शन को तेस्टरो पक्ष आचार मिमान सागो भारे मा에게 года चार्चा गारनेशनु इनसाओं साथ मां केही नितिवचन औरूपनी प्रश्थुत कारनेशनु आजा को यह दर मोत्य दर्शन को आचार समिता को पहिलो पक्ष तिरिरतन सबाय परकार का बोध्ध भीक्षियु हरू, स्रमन हरू, स्थवीर हरू, महांस्थवीर हरू सवय ले एथा सक्य पालना गर्णु परने महान रत्न हुन। जशरी रत्न हरुको धारना ले मानिश हरुमा विशेश किशिम को सोभार सोंदरे को विकास हुन्च ठीक तेस्तेगरी सील समाधी रप्रज्यां। जश्ता त्री रत्न हरुको धारन गर्ना ले स्वय किशिम को सोभा सोंदरे को विर्द्धि उन्च भन्ने आचार बिधी को निर्मान भाय को हुँ। इतीन रत्न हरुमाद्दे पहलो रत्न सील हो दोसरो रत्न समाधी हो तेसरो रत्न प्रज्यां हो। इतीन रत्न हरुको करमस परिचय प्रस्तुदगर्ने चा प्रथम रत्न मुख्यतया पांच किशिम को हुँ। इसे राई पंच सील पनी भनी एको छ। ती पंच सील हरुमाँ पहलो अहिम्षा, दोसरो अस्तेय, तेसरो सत्य संभाषण, चाउथो बर्मचरिय, पांच मादक पदार्थको शेबन वाट बिरत्ती। इस शिल हरु सम्पुर्ण बवद्धधार्म दर्शन परती समयन्य आस्ता राखने सब पईले परिपालम गर्नु परने नियम आचार एवं विदिविदान हरु हुन। दोसरो अहिम्षा, अहिम्षा स्वेम माँ जैन्र बद्धधर्शन को मूल केंद्र बिंदु हु। बद्धध चिंतनमा आस्ता राखने प्रत्य ग्रियस्त एवं विक्षोर ले पालना गर्नाई परने सील अंतरगत को मुख्य पक्ष अहिम्षा हु। यस अंतरगत उनेपनी प्राणी लाई उसको प्राण बाट अलग पार्न लाई हिम्षा भनियको वने। तेस तो कार्य कदा पि नगर्न नहीं अहिम्षा मानीं छ। जुन समय मां बद्ध चिंतनले बर्खर बर्खर समाज मां आकार ग्रहन गर्दई थियो। तेस अवस्था मां अहिम्षा को पनी व्यापक परचार परशार भयो। बुद्ध को शिश्यत ग्रहन गर्न पुगे का कुट दंत नामक ब्रामन ले। तेस बंदा पहिले सब्बा सतिक एग्यगर ने तयारी गरी रहे का थिये। उनको यग्यको तेयारी इस परगार रहे को थियो। यो बुद्ध करंध मां बनिय को कुरा हो। एक समय मां भगवान बुद्ध मगद देश मां स्रमन गर्दा। गर्दाई खाणू मत भन्ने ब्रामन हरुने निवास गरे को गाव मां पुगनुवायो। कुट दंत नामकरे का ब्रामन तेहां का सबै वंदा धनीर परतिश्ठित ब्रामन थिये। मगद राज बिम्बशार ले उन लाई ब्रम्मदेव अर्थात दी शक्ये को बस्तु फेरी हरण गर्न न पावने गरी। राजो दय अर्थात राजा को अधिकार लाई तोक्ये को छेत्रमा तेसे अनुरूप प्रयोगगर्न पावने सामन्त सरह को अधिकार प्राप्तगरे का थिये। उनले प्राप्तगरे को सोच छेत्र अथवा बिर्ता जसलाई हरा जुन अत्यनत हरा बरा थिय। तेस छेत्रमा पशुधन अन्यधन एतेस्ट रूप मा थिय। तेसे कारण कूटदंत ब्रामन ले सब्बास्षतिक महायग्ये को तैयारी गरदेई थिय। तेसको तैयरीमा साथ से गोरू, साथ से भर्कर का बाच्चा बाच्चे हरू, साथ से बोका हरू, साथ से ब्रेडा हरू, यग्यका लागी मोलामा बांदेर ठिक पारेका थिय। यो चहीं बवद गरंधमा वनिये कुगरा हो। यदि त्यो कूटदंत ब्रामन ले आयजनागरन लाये को यवटा सब्बास्तक यग्यमा यतिका धेरै प्राणी अरुको हत्या भायर रगत को खोलो बगने अवस्था को शरिजना हुदा हिंशा को तांडव कति सम्म विस्ता अरुदार हुंचे वहला यसलाई रोकने काम मा बुद्धले ठुलो भुमिकार निर्भागरी यह समयमा कुटदंत ब्रामन त यवटा प्रतिंदी पात्र मात्र थियू तेस्ता कुटदंत अरुता समाज मा अनेकों थिये ती सभईले यवटा न यवटा बवदिक एकेंगर कतिका पशुदन अरुको ब्रिधा बलिय अत्या उन्तियो यस परकार को हिम्षा चार बाट समाज लाई रोकन बुद्ध को आचार शिक्षा अर्थात पहिम साले अत्ति ठुलो भुमिकार निर्भागरे को देखिन छा समाज मा पशुदन को छे मात्र न वैर मानव जाति को तलो तह दास हरुले पनी ठुलो कश्ट साथ जीवन बात्नु परेको अवस्तामा तेस परकार को उत्पादक सक्ति लाई बिनास हुन बाट बचावन तेती प्रभावकारी उपायत रत्न सकेनन तर पशुदन लाई हिम समय एग्य को सुत्रपाद करे जस्मा दान को ठुलो महिमा रयो यस दान अंतरगत बोध भिक्षयोर लाई भोजन दान अन्न दान बस्तरदान आदी अनेकों परकार का बस्तोर को दान गरने परिपाटी को विकास भायो अवस्ता को मुख्यतात परियो कुने पनी प्राणी उसको प्राण बाट जानी बुजी अथा सचेत रुपम त्यस वाट न अलग्याईनू नहीं हो इस्ताई अरुको चितलाई दुखी न पारनू पनी अहिम्षा ब्रत अंतरगत पर्दाश पोशु हिम्षा वाट मुक्त भायर गरिने अहिम्षा मय एग्य का संबंध मा एशर चर्चा गरियेको छो अरे ब्रामर त्यस्तो यो त्यस्तो एग्य थियो जहां न गाई होरु काट्टिये का थिये न बोका होरु काट्टिये न कुहरा होरु काट्टिये न विवित प्रकार का प्राणी होरु काटने कामनी भायको थियो तो यूप अथा मौलो को लागी उसकेर आदि काट्टिये, नो दास दाशी हर लाई, प्रेश्य हरूर, खेताला हर लाई, कुनी प्रकार का दंड को भाय थियो, नत कसे लाई, रोह कराई गरेर काम गरदै थिये, तेहां त स्वेच्छाले आपना आपना काम अरू गरेरे का थिये, गिव, तेल, नोनी, दही, म आई, शक्खर आदि, निर्मेत, खाद्य वस्तोहरू, यथेष्ट रूपमा, सबयमा, बितरनपनी गरिदै थियो, यो दिर्गनिकायमा बनियको कुराहो, यशेरी बुद्ध को पंच सील मद्धे को पर्तम सील अहिम्षा बरत बवद्ध आचार मिमान सागो अच्यन्त प्र बाय को बायरा नागे को देखिएं छ, तैस्तरो रत्न हो अस्ते है, समाज मा बलीयाले निर्धालाई दबाउने उनियरू को भायवर को अस्तित्त लाई समाप्त पारने काम। निर्णतर रूपमा चली रह चोछ, समाज मा इसेलाई बर्ग संगर्शकार रूपमा पनि एरि गरेको देखींचा, सबई छेत्र मां राज्य को पहुंच समान किशिमले नपरने भय को हुदा धार्मिक नईतिक बंदन जस्ता स्यामाजिक सम्मंद हरूले एक प्रकार को नईतिक बंदन हरू स्थापित गरेके हुन्चा, ब्रामण धर्मदर्शन अरुमा पनी इस्ता प्रकार का नईतिक नियम्र सदाचार को पालनका लागी अनेकों प्रेरग निती नियम हरुको निर्मान भाय जाईं बद्ध चिंतनमा पनी पंच शील अंतरगत अस्ते अभने को चोरी न करनू मने भनने विशेलाई दोस्रो महत्त को सील को रूप मा ग्रहन गरियेको देखिन छा एसेलाई दिर्ग निकायमा भनियेको छा अधात्ता ना दीन पनी भनिन छा जशको तापरिय कशय को बस्तु अनमतिया उसले प्रदान नगरिकने शत ग्रहन गरने कुराने स्थे अथवा आ जशलाई बद्ध दर्शन को भासा मा अधात्ता ना दीन कशय को बस्तु कशय ली नदीकना अंपिले कवजागरनु बद्ध शिल को अस्ते को महत्त एस अर्थमा पनी महत्त पुर्णा देखिन छा शमाजमा जव मानिशवर्मा जव एक आरगा परती असाहिष्णू लूट पाट को परविर्ति देखा पर चा तेसलाई नियमन गर्न पनी यो अस्तेय नामक सील को ठुलो भुमी का रहे को देखिन छा इसका साथ है बद्ध संगहरु मा रव विक्षु जगत मा पनी अस्तेय शिल को पर्म स्रेष्ट सरूप का रूप मा स्थापित वहे को देखिन छ यो त थियो आजा चेहीं बद्ध दर्षन को अचार मिमान साको पहिलो पक्षा अव म के निति बचन का पिशय मा प्रवेश गर्न चाहांचू आजा को पहिलो पर्शंगा मानिशले स्वदेश को हीत्र स्वत्त रच्छा का लागी नहीं काम गर्नु पर्द चा बनने यो निति पद्ध दरे बताये को छा शर्वता स्वहितमा चरणियम किम करिश्यति जनो बहो जल्प विध्यते नई कस्ची दुपाया शर्वलोक परितोश करोया स्वभास्त आवली को नौशे पांचू पद्ध हो यो इसको तात्परे हो हरेक हिस्चाबले स्वत्व रश्वजन हरु को हेतोने काम गरनू पर्तछ विर्थमा प्रलाप गरने हर ले क्यके पहंचन बन्ने कोरामा ध्यानतिनु आवस्च कही हो दाये ने उपायक तापनी उदाये नौ येस संसार मा सवहिले सवहिलाई खुशी पारने कुने परकार को उपाया उदाये उदाये इस नीति पद्देले बताये को छा, इस तेगरी अर्गो परसंग, कोईले कोई आपने गुण हरू पनी आपने बिनास्का कार्न हरू बंद चानाई, बानने सम्मंधमा यो नीति पद्देले बताये को छा, मानसम मिरगानाम दसनो गलानाम, मिरगद्दिशाम चर्म फलं दुर्मानाम, स्त्रिनाम सरूपम, नरनाम हिरन्यम, येते गुणा बैर करा भवन्ती, सारं अंधर पद्दिती हो पांसे, चाथी शमय पद्दे हो जो मिरगानाः तयों है, वन हम जए उन्हें उनना ले उन्हेहर को त्यों गुर्ले गरदा उन्हेहरू महारिण चन्हान। रूख हरू फाल का लागी रा दावरा का लागी नाशिन चन। तेस्तेगरी महिलाजन हरू अत्यनत रूप का कारण ले पनी उनियोरू परताडित होने जान चन। माने पुरुस हरू शंग संपदा भायेको दन्सपद्धिका कारण ले शत्रोर दारा कहीले काहीं खत्रामा पर्नसपद चन। इकुराहरू खास किसिम का गुण हरू ले गरदा आपने शत्रू बने का होन्चन। बनने कुरा यस नीतिपद ले बतावना ख़जेको। इस्ते गिर्यार को पर्शंग इनिहर लाई पुरै परित्यागर्नु बेशुन्च। मने सम्मन्दमा यो नीतिपद ले पताये को छ। शास्ता गिरिनी ब्राम मनसर्व भक्षी। तिरचा वशा दुष्ट बुदी बुद्धी शाहय। प्रिश्य प्रती पोधिकिर्त प्रमादी। त्यज्य यमा यस्चकिर्तम नवेत्ती। शारंदर पद्धती को पान्से एक्चालिश उपद्धे होयो। इसको तात्परे हो पर्शासक भायर पनी आम जनता जन समुदायलाई गिर्नाको दिश्टले हिर्द चावाने। ब्रामन भायर पनी जे पायो तेई खाने शार्व भक्षी किशिम को चावाने। अत्तिनत चाड़ा किशिम को वेभार वायका मुईला जन हरु छन भने। कपटेरे सहायक आपना आशे पासे अत्वा नजिक्का मानचे हरु छन मने। लापरवा किशिम को हाकिम छवने। कशेले गरेको उपकार लाई कट तूरंते पिर्शिदीने किर्तगनी खालकू मानचे चवने। तेस्ता मानचे उर लाई परित्या गर्नो नई। सब बंदा बेश हुन्चा बन्ने कुरा यस नितिपदेले बतायो। यस्ते गरी और को पर्शंगा। यस्ता कुराहरू कहिले पनी समाधानू हुदाई न। बन्ने संबन्दमा यो नितिपदेले बतायो। मिर्तस्यलिप्षा करपणा से दित्षा बिमार्क गाया अस्तरुची श्वकांते सरपश्यसांती कुटिला समयत्री विधात्री श्रिष्टव नहिद्रिष्ट पुर्वा स्वासितरत्र मन्नागार को 825 पद्दे होयो। यसको तात्परे हो। मरी सके का मानिस का केके इच्चयावरू थिये वलान। बने रहे योकुरो कहीले भन्न सकिदे हैं। मरे रहे पेशी सबई करा सकिंचा। कंजूस मानिसले क्येके दानगर्नो कोजे को थियो बन्ने कुर आपनी कहीले कसेलाई थाहूँ देए न। एक आंत निर्जन ख़ला में केनारामा बशेरा गायना बजाना गरियेको अवस्तामा कस्तो गायना बजाना गरियेको त्यो त्योपनी धाहू हूँ दईन अ सरप कहले सम्मा सांथ भायर वस्योश यो करापनी कसलाई थाहू देन कपथि मानिष चंग को मितरता अले पनी कहीले दोखादीनं छा त्यो को रापनी था हुँन섯 ना इसता को रावरु सन्षार महां पहिले देखिए देएनन पछी पहिले कहीले पनी मनने कोρί ऐस् नीझीपदेले बतायो इस्ते गेरी आरको परसंगा शल्पक ज्यान ले गहमन निम्तियाँ चा बनने संबन्ध में यो निती पद्दिले बताये को चा संपुल्ण कुम्मो नकरोति सब्दम् अर्धो घटक्गो समपहेति नूनम् विद्वान कुलीनो नकरोति गर्वं जल्बंति मुर्खास्त गुनएर भिहीना सिवाश्यतरत्न वंणागार को 870 यो पद्दे हो यो इसको तात्परे हो बरिये को घडा चा वने तेसले कुनी परकार को आबाजगर दे न तर तेई तेसमा आधा जलमात्राय रहे को चा वने तेसले निकई हल्ला गर्दा चा तेष तेई विद्धत्वाई को मानिस्लेपन कईले कमंड गर दे न तर शुल्पक ज्यान भहे का मुर्ख उरले बनी निक कई फुर्ति फारती लगाय का हुंचन बन्ने कुरा यस्नीति पद्देले बताऊना खोजे को हूँ अब अर्ग परसंग यदी मित्रतार अनुराग्ष भने जति शुकाई टाडा भहे पनी नजे के रहे जस्तोंच बने सम्मन्दमा यस्नीति पद्देले बताऊना खोजे गिरो मयूरा गगने पयोदा लक्षांतरेर कस्च जले शुपदमा इन्दूर्द्विलक्षम कुम्मद यो यस्यमित्रम नही तस्यदूरम नीतिशार को यो पहिलो अध्याय को पहिलो पद्दे हो जो इसको तात्परे हो यहां का पहाड पर्वत हरुमा मजुर हरु हुँँचन तर अत्यन्त टाढावाय का आकास का बादल हरु नहीं उने अरुका मित्र हुँँचन किनमने यहां किनमने बादल हुँचन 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 किनमने बादल हुचन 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 किनमने जती शुकई टाड़ावाय पनी उनिवर का मित्रने हुँँचन मन्ने कुरा यस नीतिपद्धले बतायो दर्शक मानुबाबरो आजको लाई नीतिपद्धन परसंगमेले यहीं शमन्निविदन गरें प्राच्य विद्ध्या अभिज्यान को उदुगम स्थलमद्दे एक मान को यस्भुच्यत्रवाट अरुलाई पनी इविशे वस्तुवारे परिचय गरावने उद्ध्यस्यले अविजनागरे को कारिक्रम दर्शन दिख दर्शन आजलाई यतिने शाकर्मी मित्र दिनेश लोहनी का साथ मा गोपिर्मन उपाद्याय विदा वांगत दुचू धन्य हुआ हुआ है